नमस्कार, मेरा नाम हिमांशु धवन। आपके दिमाग में मेरे ख्याल से बहुत सारे क्वेश्चन चलते हैं जब आप अपनी रिपोर्ट्स देखते हैं ना सीमन एनालिसिस की, कि उसमें मोटिलिटी क्या है, Morphology क्या है, एक्टिव मोटिलिटी क्या है, स्लगिश मोटिलिटी क्या है, उसके बाद डेड मोटिलिटी क्या है। डॉक्टर तो कहते थे आपकी रिपोर्ट ख़राब है, बस इतना कहकर आपको दवाइयाँ लिख देते हैं और आप जाकर ले लेते हैं, उसके बाद खाते रहते हैं, तब भी आपको पता नहीं चल रहा होता कि आपके स्पर्म काउंट एक्चुअली फ़ाइन है या ऐसे ही बोल दिया गया। आज मैं आपको थोड़ा सा आपको रिपोर्ट भी जज करना सिखाऊंगा कि रिपोर्ट को जज कैसे किया जाता है। देखो, active motility, sperm concentration, sperm count, सारी चीज़ें अलग अलग हैं। एक वैल्यूज़ होती हैं उन सब की कि एक स्पर्म काउंट को चेक किया जाता है पर एमएल। पर एमएल माने कि जितना भी आपका स्पर्म काउंट एक टाइम में इजैकुलेट होता है वो मे बी शायद हो सकता है दो दो एम एल, तीन एम एल या चार एम एल या पाँच एम एल। पाँच एम एल से ऊपर कम ही देखा जाता है, बट पाँच एम एल तक अगर आपका स्पर्म काउंट इजैकुलेट होता है और उसमें पर एम एल के एक हिसाब से आपके काउंट सामने लिखे हुए होते हैं, वो साठ मिलियन पर एम एल भी हो सकता है, पैंसठ भी हो सकता है, नब्बे भी हो सकता है, पंद्रह भी हो सकता है, पाँच भी हो सकता है, एक मिलियन भी हो सकता है। अगर आपकी जो रिपोर्ट में पंद्रह मिलियन से आपके स्पर्म काउंट कम है, डब्ल्यूएचओ के रिकॉर्डिंग, डब्ल्यूएचओ के अकॉर्डिंग वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कहती है पंद्रह मिलियन से कम वालों को स्पर्म काउंट अगर पंद्रह मिलियन से कम है तो वो आपको दिक्कत दे सकता है, आपको इनफर्टाइल कर सकता है। जब आपके मन के अंदर डिज़ायर हो बच्चे के लिए और जब आप सेक्सुअल एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं तो वहाँ पर प्रॉब्लम अराइज हो सकती है एज इन पेनिट्रेशन में, क्योंकि इतने स्पर्म काउंट नहीं हैं जो आप फीमेल एग के अंदर जाकर पेनिट्रेट कर कर एक फीटस या फीटल बना सकें, तो ये एक प्रॉब्लम हो सकती है। अब नेक्स्ट उसके नीचे और भी चीज़ें लिखी होती है, एक्टिव मोटिलिटी होती है, स्लगिश मोटिलिटी होती है, उसके बाद उसकी Morphology होती है। अब यहाँ पर एक्टिव मोटिलिटी के बारे में बता देते हैं कि एक्टिव मोटिलिटी अगर आपकी अप्रॉक्सीमेटली 40% से कम है तो इट मीन्स कि आपकी रिपोर्ट में डिफेक्ट है। अगर आपकी स्लगिश मोटिलिटी 50% से अबव है तब भी आपकी में डिफेक्ट है, आई मीन से रिपोर्ट में डिफेक्ट है। अगर आपके सारे के सारे स्पर्म काउंट डेड की कैटेगरी में आते हैं या 60% के डेड की कैटेगरी में आते हैं तब भी वो रिपोर्ट डिफेक्टेड है, मतलब उस वो एक इनफर्टाइल मैन की रिपोर्ट है। अब यहाँ पर क्या कर सकते हैं, सबसे बड़ी चीज़ क्या है हमारे सामने, मोटाइल। अगर हमारे स्पर्म के काउंट अगर 20 मिलियन भी है ना, अगर हमारी मोटिलिटी अच्छी है तो आप आराम से पेनिट्रेट करके अपने आप को फर्टाइल की रेंज में खड़ा कर सकते हैं। बट यहाँ पर दिक्कत कहाँ आती है, हमारा लाइफस्टाइल।
क्योंकि हम ऐसे लाइफस्टाइल से चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं, जिसकी वजह से मैं भी शायद आपको ये दिक्कत अराइज हो चुकी है कि आपकी एक्टिव मोटिलिटी नहीं है। कुछ बहुत सारे जो होते हैं वो ड्रिंकर्स ज़्यादा मिलते हैं हमें। अगर मेरे पास पेशेंट जो आते हैं वो जिनकी मोटिलिटी कम होती है, उनमें सबसे ज़्यादा जो होते हैं वो अल्कोहलिक बहुत होते हैं, शराब बहुत ज़्यादा पीते हैं। अगर आप शराब ज़्यादा पियोगे तो आपका लीवर जवाब देगा देगा। जब आपका लीवर जवाब देना चालू करेगा ना तो आपकी मोटिलिटी बिगाड़ देगा। वो इसलिए बिगाड़ देगा क्योंकि जो भी आप खाना खाते हैं वो लीवर, स्टमक, इंटेस्टाइन्स से होकर बाहर की तरफ निकलता है, बट इस प्रोसेस के अंदर ही अंदर उस खाने के जितने भी न्यूट्रिशंस हैं वो आपकी बॉडी को देते हैं और उस बॉडी को यूटिलाइज करने का एक सेवन स्टेप्स होते हैं। मैं सारे स्टेप्स की बात नहीं करूंगा, बट लास्ट स्टेप जो सेवन स्टेप जो होता है ना, जहाँ पर सेवन पोजीशन होती है, जहाँ पर फर्टिलिटी या टेस्टिकल्स को न्यूट्रिशन जो देने वाला स्टेप होता है, उस स्टेप तक पहुँचते पहुँचते बहुत न्यूट्रिशन ऑलरेडी निकल चुके होते हैं जो आपकी बॉडी को नीड होते हैं। वहाँ तक न्यूट्रिशन नहीं पहुँच पाते, जिसकी वजह से आपके स्पर्म काउंट क्या पता बन तो रहे हैं बट उसमें मोटिलिटी ही नहीं है। एक कॉज तो ये सामने ही सामने हम देख सकते हैं, जिनका लीवर फंक्शनिंग सही नहीं है, जिनकी एलएफटी की रिपोर्ट सही नहीं है, उनको एक्टिव मोटिलिटी नहीं मिलती, मिलती है तो कम मिलती है। अब एक्टिव मोटिलिटी को ठीक करने के लिए अपनी लीवर की फंक्शनिंग को सही करना सबसे पहले स्टार्ट कर दीजिए। अगर आप फ्राइड खाना खा रहे हैं या फिर बाहर का खाना खाते हैं या आप इस तरीके से खाना खा रहे हैं जिसकी कोई रूटीन नहीं है, मान लीजिए कभी आप खाना खाते हैं बारह बजे, कभी खाते हैं आप दो बजे और कभी खाते हैं आप तीन बजे, कोई रूटीन नहीं है, तब भी हम देखते हैं पेशेंट आज नहीं तो कल किसी न किसी ऐसे फैक्टर से, डाइजेशन इशू के फैक्टर से फेस करता ही करता है और वहाँ पर उसको ये दिक्कत आनी स्टार्ट हो जाती है। देखो बेसिकली अगर हम स्पर्म काउंट की बात करें या स्पर्म कंसंट्रेशन की बात करें या हम स्पर्म टोटल बात करें कि वो है क्या बेसिकली, सबसे पहले वो आपके अंदर एक ऐसा मैकेनिज्म है या एक तरीके की मशीनरी है जो एक प्रोडक्शन करके देती है as a sperm, as a आपके बॉडी का पार्ट होता है, कोई अलग नहीं है, वो भी एक तरीके से बॉडी का पार्ट है। अगर बॉडी के पार्ट को रिक्वायरमेंट होती है किसी भी चीज़ की, वो बॉडी से ले ले सकता है। बट इस कंडीशन में जिनके स्पर्म काउंट लो रहते हैं, उस कंडीशन में हम ये देखते हैं कि न्यूट्रिशन ढंग से नहीं पहुंच पा रहा। अगर आप किसी डॉक्टर या एलोपैथिक डॉक्टर के पास जाते हैं, एमबीबीएस डॉक्टर के पास जाते हैं, वो आपको क्या-क्या रिकमेंड करता है? आपको जिंक की टैबलेट रिकमेंड करता है, इसके साथ आपको रिकमेंड की जाती है प्रोटीन के डेरिवेटिव्स, इसके साथ क्या किया जाता है आपको, इसके साथ आपको मल्टीविटामिन की मेडिसिन्स दी जाती हैं। अब ये तीनों चीज़ें करती क्या है? आपकी बॉडी में सिर्फ टॉपअप ही तो करती हैं चीज़ों को लेके। आपके मिनरल्स टॉपअप करेगी, आपके विटामिन्स को टॉपअप करेगी, आपके जिंक की कमी को पूरा कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें ऑलरेडी आप डाइट से कंज्यूम कर सकते हैं अगर आपका डाइजेशन सिस्टम सही है तो आपको कभी एज सच प्रॉब्लम नहीं आएगी। जैसे कि अगर आपको जिंक की रिक्वायरमेंट है, आप खाइए एग, एग से आप ले सकते हैं। अगर जिंक की रिक्वायरमेंट है तो खाइए आप। अगर वेजिटेरियन हैं, वेगन रहते हैं तो आप ग्रीन वेजिटेबल्स की तरफ जाइए। आपको स्पिनच इतना जिंक दे देता है जिसकी आपको नीड नहीं पड़ेगी किसी भी ऐसे सप्लीमेंटेशन को लेने के लिए। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप फ़िश की तरफ जाइए, फ़िश खाइए। एक हफ्ते में एक दिन बनाइए फ़िश को अच्छी तरीके से खाने के लिए, जो आपके जिंक की इस रिक्वायरमेंट को पूरा करे और साथ में प्रोटीन भी दे दे। जो वैसे ऐसे मैंने बोला था कि प्रिस्क्रिप्शन में प्रोटीन के डेरिवेटिव्स भी लिखे होते हैं, एमिनो एसिड्स लिखे हुए होते हैं, बहुत अलग अलग चीज़ें होती हैं। बेसिकली सप्लीमेंटेशन दे रहे होते हैं आपको, तो वो सप्लीमेंटेशन आप आराम से अपनी डाइट में ले सकते हैं अगर आपने पूरी रिच डाइट ले रहे हैं तो। अगर आप फ्राइड खा रहे हैं, बाहर का खा रहे हैं, कभी भी कुछ भी खा रहे हैं, तो वहाँ पर अपने स्पर्म काउंट को लो होते हुए आप देख सकते हो। अगर पेशेंट हमारे पास आते हैं तो उसकी बेसिक प्रॉब्लम क्या होती है कि फर्टाइल नहीं हो रहा, स्पर्म काउंट की मोटिलिटी कम है, Morphology ख़राब है। अब Morphology ख़राब होने के पीछे रीज़न क्या होते हैं? कुछ नहीं होते, उन्हीं की लाइफस्टाइल होती है। हमको सिर्फ पंद्रह से बीस दिन लगते हैं कि उनकी Morphology सुधरने में, और पंद्रह बीस दिन में मैं ऐसा कुछ नहीं जादू करता और मेरे हाथ में कोई ऐसी कोई पावर नहीं है कि हाँ मैंने कह दिया और हो गई चीज़ें पूरी। बस सिंपली उनको हमने उनकी ही बॉडी से उनके स्पर्म को इतनी एनर्जी दे दी, इतनी टेस्टिकल्स को एनर्जी दे दी कि उन्होंने अपने आप ही उस चीज़ को क्योर करना स्टार्ट कर दिया, ना कि उसको ख़राब करना चालू किया। और हर तीन दिन में आपके स्पर्म काउंट नए बनते हैं, हर तीन दिन में आपके नए स्पर्म काउंट जो बनते हैं ना वो एक्चुअल फिगर दे देते हैं। कभी आप आ, किसी अगर सीमन एनालिसिस का आप टेस्ट करवाने जाते हैं किसी डॉक्टर के पास, तो वो आपको क्या कहता है कि तीन दिन बाद आना या चार दिन बाद आना। क्यों कहता है तीन से चार दिन के बाद आना? क्योंकि तीन दिन या चार दिन के बाद आपके न्यू स्पर्म काउंट बन जाएंगे, वो आपको नई रिपोर्ट में दिख जाएंगे। अगर वहाँ पर स्पर्म काउंट नहीं बन रहे तीन दिन में या चार दिन में, तो समझ लेना वो दिक्कत का फेस है। अगर वो तीन या चार दिन में लो हो रहे हैं तो वो दिक्कत का फेस है। कभी-कभी क्या होता है कि लैब में जाते हैं पेशेंट्स, वहाँ पर जाकर चेक करवाते हैं, उनका रात को नाइट फॉल हुआ होता है, सुबह जाकर वो टेस्ट करवा लेते हैं अपना मास्टरबेशन करके, और उसके बाद वहाँ पर स्पर्म काउंट क्या आते हैं बहुत मिनिमल से आ गए या कभी कभार नील भी आ जाते हैं। तो घबराओ मत, अगर आपका नाइट रात को नाइट फॉल हुआ है, अगर आप सुबह टेस्ट करवाने जा रहे हैं तो घबराओ मत, आप दो चार दिन का वेट करो, फिर उसके बाद एक टेस्ट और करो। क्या पता वो टाइम पीरियड पे आपके टोटली स्पर्म काउंट जितने बने थे वो इजैकुलेट हो गए आपके नाइटफॉल में, और जो बचने जो बने थे वो थोड़े से फ्यू स्पर्म काउंट रह गए या अभी तक पूरे डेवलप ही नहीं हुए, पूरे बने ही नहीं, आपने पहले इजैकुलेट करके उसको निकाल दिया। तो सिंपली अगर आप कहीं लैब टेक्नीशियन के पास जाते हैं तो चार दिन का अपना स्पर्म काउंट जमा करो, फिर उसके बाद इजैकुलेट करो, फिर उसकी एक्चुअल कैलकुलेशन एनालिसिस सामने आती है, वो एक्चुअल रिपोर्ट मानी जाती है। मोटिलिटी और Morphology को diet से आप अपने घर बैठे ठीक कर सकते हैं, जहाँ पर किसी डॉक्टर की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती है। रिक्वायरमेंट पड़ती है तब जब आपकी कुछ ना कुछ ट्रबल्स आ गई। जैसे हम हमेशा मेरी हर वीडियो में आप सुनते होगे कि डाइजेशन सिस्टम को सही रखो, कोलाइटिस मत होने दो, आईबीएस मत होने दो। अगर आपको कोलाइटिस, आईबीएस या इनडाइजेशन की दिक्कत है तो आपको ये दिक्कत हमेशा बनी रहेगी, चाहे आप सप्लीमेंटेशन भी खा लोगे ना तब भी ये दिक्कत बनी रहेगी। तो कभी भी अपनी स्टमक को लॉन्ग टर्म में ट्रबल देने की ज़रूरत नहीं है। अपने पेट को लंबे समय तक उसी हालात में रहने की और जीने की आदत मत डालो। अगर कुछ खराबी है तो उसको तुरंत ठीक करो। आसपास इतने डॉक्टर्स हैं उनसे ठीक करो। अगर कुछ समझ नहीं आ रहा कि कहाँ से क्या ठीक करवाना चाहिए क्या नहीं, तो आप नीचे दिए हुए नंबर पे हमें कॉल करो, अपनी प्रॉब्लम बताओ, अपनी हिस्ट्री बताओ। उसके बाद अगर हमसे सॉल्यूशन होगा हम डेफिनेटली आपको देंगे। आपकी उस ट्रबल से आपको निकालने की पूरी कोशिश करेंगे और आपको स्वस्थ रखेंगे। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ी समझ आई हो, पसंद आई हो, तो please like share bell icon दबा दीजिएगा। Thank you and thank you very much.